हेलो Book Buddies, कैसे हैं आप लोग सब? I hope all of you are doing great. So दोस्तों, इस वक्त हम लोग पहुंच चुके हैं रिकंस्ट्रक्शन सीरीज के थर्ड लेक्चर पे, जो आर्गुएबली इस किताब का सबसे कंट्रोवर्शियल चैप्टर है। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी आज की गपशप को आगे बढ़ाएं, जो मैंने आपको पिछला लेक्चर दिया था उसके कुछ की कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने बात की थी proof of the existence of God, जिसपे हमने कॉस्मोलॉजिकल, ऑन्टोलॉजिकल और टीलियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स को डिस्कस किया था। उसके बाद हमने टाइम के कॉन्सेप्ट के बारे में बात की थी, Taqdeer के बारे में बात की थी, Iqbal का जो क्रिटिक है फिजिकल साइंसेस के ऊपर उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन की थी। इसके अलावा मैंने आपको सीरियल टाइम, प्योर ड्यूरेशन और कुन फायाकून के कॉन्सेप्ट को भी समझाया था। आज का जो लेक्चर है इसमें भी हम बहुत ही इंटरेस्टिंग और ग्राउंड ब्रेकिंग कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहला है कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड, यानी कि खुदा का तसव्वुर क्या है, individuality का क्या मतलब है। उसके बाद हम लोग फिर बात करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ Taqdeer के बारे में, जो आज के बाद आपको बिल्कुल क्लैरिफाई हो जाएगी। इसके बाद हम लोग बात करेंगे खुदा के इख्तियार के बारे में in the form of omniscience and omnipresence. Omniscience का मतलब है जिसको सब मालूम हो, यानी कि अक्ले कुल, और ओमनी प्रेजेंस का मतलब है जो हर जगह मौजूद हो। फाइनली आज जो हजरत आदम और हव्वा का किस्सा है उसका मैं असल कॉन्सेप्ट आपको समझाऊंगा। इसके बाद हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करेंगे कि Quran में जो वाकयात बताए जाते हैं उनकी असल हकीकत क्या होती है, और ये जो कायनात का गोरख धंधा है, ये जो अल्लाह ने इंसानों को बनाया है, इसका क्या मकसद है। और आखिर में बात करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ Prayer की, यानी कि दुआ का कॉन्सेप्ट। इस लेक्चर के आगाज में Iqbal साहब कहते हैं कि इंसान का जो रिलीजियस एक्सपीरियंस है, जो मजहबी तजुर्बा है, वो इंटेलेक्चुअल टेस्ट यानी कि अकली दलाइल पर पूरा उतरता है। इसका मतलब यह है कि कोई ना कोई एक क्रिएटिव फोर्स है, कोई एक तख्लीकी ताकत है जो इस कायनात का निज़ाम चला रही है। Iqbal इसको अल्टीमेट ईगो यानी कि खुदी मतलब का नाम देते हैं। ये जो Iqbal का खुदी का कॉन्सेप्ट है ना, दरअसल इसका आगाज खुदा की ज़ात से ही होता है। इस individuality पर जोर देने के लिए Quran लफ्ज अल्लाह का इस्तेमाल करता है और इसकी सबसे बड़ी दलील है सूरा इखलास। कह दो अल्लाह एक है, इस पर हर शय का इन्हिसार है, ना इसे किसी ने जना ना इसकी कोई औलाद है, और वो ऐसा यकता है कि कोई उसका हमसर नहीं। लेकिन Iqbal कहते हैं कि ये समझ सकना आसान नहीं कि इंडिविजुअल यानी कि फर्द का क्या मतलब है। इस हवाले से बर्गसॉन बहुत ही कमाल की बात लिखता है। बर्गसॉन के मुताबिक इनफरादियत यानी कि individuality को मुकम्मल करने के लिए जरूरी है कि इसके जिस्म का कोई भी हिस्सा इससे अलग अपनी एग्जिस्टेंस बरकरार ना रख सके। लेकिन अगर ऐसा होगा तो रिप्रोडक्शन तो इम्पॉसिबल हो जाएगी, इंसान अपनी नस्ल कैसे आगे बढ़ाएगा। इस एतबार से ये कहना दुरुस्त है कि इनफरादियत ने अपने ही घर में अपना दुश्मन पाल रखा है।
लेकिन Iqbal कहते हैं कि जो परफेक्ट ईगो है, जो अल्टीमेट ईगो है, जो खुदा है, वो इन सबसे बालातर है, वो एक है, वो अहद है। और यही बात बार बार Quran रिपीट करता है। अगर आप बाकी मजाहिब की तारीख का मुताला करें तो आपको खुदा के तसव्वुर में इनफरादियत की बजाय एक वेग, एक अनक्लियर, एक मुबहम किस्म के अंसर को ज्यादा अहमियत दी जाती है। मसलन अक्सर कहा जाता है कि खुदा रोशनी है, खुदा नूर है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट की दुरुस्तगी भी Iqbal साहब करते हैं Quran की रोशनी में। वो हवाला देते हैं सूरह नूर की पैंतीसवीं आयत का, जिसको गौर से पढ़ने और समझने की जरूरत है। अल्लाह जमीन और आसमानों का नूर है। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक ताक हो, इस ताक में रोशन चिराग रखा हो, वो चिराग शीशे के फानूस में पड़ा हो और वो फानूस एक सितारा है जो मोती की तरह चमक रहा हो। Iqbal इस आयत की तफसीर बताते हुए लिखते हैं कि इस आयत का जो पहला हिस्सा है उसमें तो यूं गुमान होता है कि जो अल्टीमेट रियलिटी है, जो अल्टीमेट ईगो है, जो खुदा है, उसको इनफरादियत से दूर रखने की कोशिश की गई है। लेकिन जैसे जैसे आप आयत को पूरा पढ़ते हैं तो आपको पता लगता है कि इसका मकसद इसके बिल्कुल बरक्स है, क्योंकि अव्वल तो इस आयत ने नूर को ताक में रखे रोशन चिराग पर फोकस कर दिया है और फिर इसकी इनफरादियत यानी कि individuality पर मजीद जोर इस तरह दिया है कि ये रोशन चिराग एक शीशे के फानूस में है और फानूस एक सितारे की मानिंद जो मोती की तरह चमक रहा हो। इस बात से साफ जाहिर है कि एक मखसूस और एक डेफिनेट वजूद की बात की जा रही है। Iqbal मजीद फरमाते हैं कि जो मसीही, यहूदी या इस्लामी आसमानी कुतुब हैं, उसमें जहां कहीं भी खुदा के लिए नूर के लफ्ज का इस्तेमाल हुआ है, उसकी ताबीर यानी कि उसकी अंडरस्टैंडिंग लेनी चाहिए मॉडर्न साइंटिफिक नॉलेज के हिसाब से, जदीद उलूम के हिसाब से। इन नताइज के मुताबिक नूर या रोशनी की रफ्तार में इजाफा मुमकिन नहीं और वो हर किसी के लिए एक जैसी होती है। इस एतबार से नूर या रोशनी की मिसाल ज़ात इलाही यानी कि डिवाइन रियलिटी से करीब तरीन है, यानी नूर खुदा की हर कहीं पर मौजूदगी का इशारा है। लिहाजा दोस्तों ये जो लफ्ज है ना नूर, ये खुदा की एब्सोल्यूटनेस को जाहिर करता है, उसकी वहदानियत को जाहिर करता है, उसके अहद होने का प्रूफ है, सबूत है। अब यहां पर फिर Iqbal साहब एक कमाल का सवाल उठाते हैं। वो लिखते हैं कि does not individuality imply finitude, यानी कि किसी भी चीज की जो इनफरादियत होती है वो तो दरअसल उसकी महदूदियत की अलामत होती है, यानी कि उसके लिमिटेड होने की। अब इसका जवाब यह है कि जो इंसान की individuality होती है या जो शख्सी इनफरादियत होती है, उसका ताल्लुक ज़मान व मकान यानी कि टाइम एंड स्पेस से होता है और टाइम एंड स्पेस इंडिविजुअल पर ही लागू होती है। लेकिन जो खुदा की ज़ात है वो इस टाइम एंड स्पेस के कॉन्सेप्ट से ऊपर है। खुदा के लिए या डिवाइन रियलिटी के लिए हम लोग टाइम एंड स्पेस का रेफरेंस नहीं यूज कर सकते। जो अल्टीमेट ईगो यानी खुदा की लामहदूदियत है ना, यानी कि इन्फिनिटी, उसका इजहार होता है उस क्रिएटिव एक्टिविटी से, जिसका एक छोटा सा नमूना है ये कायनात। लिहाजा खुदा की इन्फिनिटी यानी कि लामहदूदियत का अंदाजा उसकी वसअत से नहीं, उसकी गहराई से करना चाहिए। अच्छा, अब जब Quran कॉन्सेप्ट ऑफ God की बात करता है ना, तो वो बात करता है क्रिएटिविटी की, Omnipotence की, एटर्निटी की और नॉलेज की। क्रिएटिविटी यानी कि खुदा की तख्लीकी ताकत, नॉलेज यानी कि उसका इल्म, Omnipotence यानी कि उसका हर चीज पर कादिर होना, और एटर्निटी यानी कि हमेशा कायम रहने वाला। Iqbal लिखते हैं कि इंसान का जो दिमाग है वो फाइनाइट है, लिमिटेड है, और इसी सोच की वजह से वो नेचर यानी फितरत को अपने से बाहर एक एक्सटर्नल चीज समझता है जिसको वो देख तो सकता है लेकिन तख्लीक नहीं कर सकता। इसीलिए जो खुदा की क्रिएटिव एक्टिविटी होती है, जो तख्लीकी अमल होता है, उसको हम माजी का एक मखसूस अमल समझते हैं और कायनात हमें यूं नजर आती है जैसे एक बनी बनाई चीज हो जिसका अपने बनाने वाले की जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं रहा और बनाने वाला सिर्फ एक तमाशाई की हैसियत से इसे देख रहा है। एक बात याद रखें कि अक्सर आपको कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड के हवाले से, खुदा की क्रिएटिव एक्टिविटी के हवाले से सोशल मीडिया या मेन स्ट्रीम मीडिया पे एक बेमानी, एक मीनिंगलेस बहस नजर आएगी। ये बहस दरअसल हमारा जो लिमिटेड माइंड है ये इसी का नतीजा है। इस सोच के मुताबिक कायनात का वजूद खुदा की जिंदगी में महज एक हादसा है और हो सकता है कि इसे वजूद में ना लाया जाता। लेकिन दरअसल सवाल ये बनता है कि ये जो हमारी कायनात है, ये जो हमारी यूनिवर्स है, ये खुदा को कन्फ्रंट कर रही है, यानी कि उसके मद्दे मुकाबिल है, और इन दोनों के दरमियान स्पेस यानी कि मकानी तौर पर एक फासला है। इसके बारे में Iqbal लिखते हैं, जिसको मैंने पिछले लेक्चर में भी एक्सप्लेन किया था, कि ये जो टाइम एंड स्पेस का कॉन्सेप्ट है ना, ये दरअसल हमारे परसेप्शन का हिस्सा है जिसका हम इस्तेमाल करते हैं खुदा की इस बनाई हुई कायनात को समझने के लिए। इनका बजाय खुद कोई मुस्तकिल वजूद यानी कि परमानेंट एग्जिस्टेंस नहीं है। एक दफा एक मारूफ सूफी बुजुर्ग बायज़ीद बस्तामी के मुरीदैन में एक बहस छिड़ गई खुदा की तख्लीक के हवाले से, उसकी एग्जिस्टेंस के हवाले से। एक मुरीद ने कहा कि एक वक्त ऐसा था जब सिर्फ खुदा का वजूद था और कुछ भी नहीं था, जिसके जवाब में बस्तामी ने फरमाया कि जैसा तब था अब भी तो वैसा ही है। यानी कि ये जो मादी दुनिया, ये जो मैटर है, ये ऐसी चीज नहीं है जो खुदा के साथ कायम है और खुदा कुछ फासले पर बैठकर इसे चला रहा है, बल्कि उसकी फितरत के एतबार से ये एक मुसलसल अमल है जिसे हमारी सोच ने, हमारी फिक्र ने अलहदा अलहदा चीजों में तकसीम किया हुआ है। इसके बाद Iqbal एक बहुत ही रिमार्केबल, एक कमाल का सवाल उठाते हैं। वो कहते हैं कि खुदा की जो क्रिएटिव एक्टिविटी है वो किस तरीके से एग्जीक्यूट होती है, उसका तरीके कार क्या है, उसका अमल क्या है। इसके बारे में जो मुसलमानों का अशरी यानी कि एशराइट स्कूल ऑफ थॉट है, वो ये कहता है कि जो खुदा की क्रिएटिव एनर्जी है वो एटॉमिक है, और इसको वो जोड़ते हैं Quran की सूरह हिजर की 21वीं आयत से, ऐसी कोई शय नहीं जिसके खजाने हमारे पास ना हो और हम उनको एक मुकर्ररा मिकदार में नाजिल करते हैं।
एशराइट स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक ये जो कायनात वजूद में है, ये ये जो यूनिवर्स की एग्जिस्टेंस है, इसका जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है वो है जवाहिर, जिसको मजीद फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता। और क्योंकि अल्लाह की तख्लीक का, उसकी क्रिएटिव एक्टिविटी का सिलसिला जारी है, इसीलिए हर लम्हा ला तादाद जवाहिर वजूद में लाए जा रहे हैं और कायनात में इजाफा हो रहा है। Quran मजीद भी यही कहता है, खुदा अपनी तख्लीक में जो चाहे इजाफा करता है। Iqbal के मुताबिक ये जो एटम्स हैं या जवाहिर हैं, इनकी हस्ती का इनके वजूद से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि वजूद एक ऐसी सिफत है जो खुदा इन्हें अता करता है। इस कैफियत से पहले वो खुदा के तख्लीकी अमल में छुपे हुए होते हैं और इनका वजूद में आना दरअसल खुदा की तख्लीकी कार्रवाई का इजहार है। It is a proof of the creative activity of God. इसके बाद Iqbal बात करते हैं इंसान की खुदी के हवाले से। दोस्तों, आप लोग याद रखें कि ये जो खुदी का कॉन्सेप्ट है ना, ये बहुत ही इंटेग्रल पार्ट है Iqbal की शायरी और नसर का, और क्या ही ब्रेथ टेकिंग और ग्राउंड ब्रेकिंग कॉन्सेप्ट है। खुदी का मतलब है अपने आप की पहचान, अपनी सेल्फ कंस्ट्रक्शन, अपनी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। और ये सेल्फ क्रिएशन, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन होती है इन क्वालिटीज को इस्तेमाल करके जो खुदा ने हमारे अंदर Taqdeer की शक्ल में रखी है। यहां पर आपने Taqdeer को किस्मत से बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करना। Taqdeer क्या है, इसकी मिसाल आप एक छोटे से बीज से समझें। एक बीज के अंदर भरपूर ताकत होती है इतना बड़ा, इतना चौड़ा दरख्त बनने के लिए। अगर आप क्लिफ्टन कराची में जाए ना, तो वहां पर बैनियन ट्रीज हैं जिसको नेशनल हेरिटेज करार दिया गया है। वो दरख्त 200 साल से कायम है, उनके तने इतने इतने मोटे हैं, their trunks are so thick. वो एक जमाने में इतने से बीज थे, उनकी Taqdeer में अल्लाह ने डाल दिया था कि अगर तुम अपने आप को ऑप्टिमाइज करोगे, अपने आप को ग्रो करोगे, तो ये तुम्हारी कैपेसिटी है। इसका मतलब ये नहीं कि उनकी किस्मत से पहले लिखी गई थी, ये इंसान के ऊपर है, ये हमारे ऊपर है, ये अशरफुल मखलूकात के ऊपर है कि जो अल्लाह ने हमें क्वालिटीज दी हैं, जो कैपेबिलिटीज दी हैं, उनको ऑप्टिमाइज करें, उनको मैक्सिमाइज करें। सो Taqdeer दरअसल सिर्फ सीरियल टाइम का अनफोल्ड होना है, जिसकी रेंज, जिसकी लगामें हमारे हाथ में है। ये हमारे ऊपर है, हमारी फ्री विल पे है कि हम अपनी जिंदगी को किस डायरेक्शन में लेके जाएं। Remember, it is for a man to shape this world और mold this world according to his ends and purposes. And in this process of progressive change, God becomes a co-worker, provided man is willing to take the initiative. ये बात मैंने आपको लेक्चर नंबर 1 में भी बताई थी। अगर आपने सीरियल टाइम के कॉन्सेप्ट को समझना है तो आप मेरी पिछली वीडियो जरूर देखिएगा। बॉटम लाइन यह है कि खुदा की जो क्रिएटिव एक्टिविटी है, जो तख्लीकी अमल है, जिसकी वजह से कायनात का निजाम चलता है, उसमें इंसान हिस्सेदार बन सकता है, अल्लाह के साथ काम कर सकता है। Isn't this a fascinating concept? इसी के हवाले से तो Iqbal साहब ने कहा था कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर Taqdeer से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। आज आपको इस शेर का सही मानों में मतलब समझ आ गया होगा।
इसके बाद Iqbal कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम को दोबारा डिस्कस करते हैं इस चैप्टर में। याद रखें दोस्तों, जो टाइम का कॉन्सेप्ट है ना, ज़मा का, वो बहुत ही फैसिनेटिंग है, वो बहुत ही प्रोफाउंड है, उसमें बहुत गहराई है। वक्त यानी दहर का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो Quran का बहुत ही इंटेग्रल हिस्सा है, क्योंकि ये अल्लाह की सिफ्त है। Time is a quality of God. लेकिन वक्त दरअसल होता क्या है? एशराइट जो स्कूल ऑफ थॉट है उसके मुताबिक वक्त जो है, ज़मा है, वो मुनफरिद आनों का तसलसल है, यानी कि it is a succession of nows, जैसे एक लम्हा, फिर दूसरा लम्हा और फिर तीसरा लम्हा। इन लम्हात के दरमियान एक वॉइड ऑफ टाइम है, एक वक्फा है, एक खला है, यानी वो वक्त का, टाइम का खाली लम्हा है। Iqbal जो है वो इस नजरिए को बिल्कुल रद्द कर देते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि इसके मुताबिक वो ज़मा को, टाइम को एक्सटर्नली देखते हैं। जो कदीम यूनान के लोग थे, जो ग्रीक्स थे, उनका भी यही नजरिया था। न्यूटन ने भी टाइम को एक बहती हुई नदी के पानी से रिलेट किया, लिहाजा वक्त को, टाइम को देखने का जो उसका पॉइंट ऑफ व्यू था वो भी एक्सटर्नल था, खारजी था। एतराज इस पे यह है कि अगर वक्त बहते हुए पानी की तरह है तो ये कहां से शुरू हुआ और कहां खत्म होगा? इसकी हुदूद और किनारों का अंदाजा कैसे लगाया जा सकेगा? Iqbal कहते हैं कि जो एशराइट मूवमेंट है और जो मॉडर्न साइंस है, उसने टाइम का जो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट है, जो नफ्सियाती पहलू है, उसके ऊपर तवज्जो ही नहीं दी, इसीलिए वो वक्त के दाखिली पहलू को समझ ही नहीं सके। इसी वजह से ये जो टाइम का कॉन्सेप्ट है ये खुदा की ज़ात पर अप्लाई नहीं हो सकता, क्योंकि खुदा की ज़ात का तसव्वुर एक ऐसी ज़िंदगी के तौर पर नहीं किया जा सकता जो अभी तकमील पा रही हो। जो मटीरियल टाइम है और स्पिरिचुअल टाइम है वो दोनों अलहदा अलहदा हैं। टाइम की बेतहाशा वैरायटीज हैं। मसलन जो मैटर के लिए टाइम है, ज़मा है, उसे हम माजी, हाल और मुस्तकबिल में सेग्रीगेट कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन जो गैर मादी हस्ती हैं, जो स्पिरिचुअल बीइंग्स हैं, उनके लिए ज़मा बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहां तक कि मादी दुनिया यानी कि मटीरियल वर्ल्ड के सौ साल उस टाइम के एक लम्हे के बराबर हों, यानी कि मटीरियल टाइम अलहदा और स्पिरिचुअल टाइम अलहदा। यहां पर शायद कुछ लोगों को हॉलीवुड की पाथ ब्रेकिंग मूवी इंटरस्टेलर याद आ रही हो। याद आ रहा है आपको किस तरह मैथ्यू मैकॉनोए एक अलग टाइम स्पैन में चला जाता है और जब वो वापस आता है तो उसकी उम्र वही होती है, लेकिन उसकी बेटी की उम्र सौ साल से भी ऊपर चली गई होती है, वो बूढ़ी हो गई होती है। So time moves differently for different dimensions. इसी तरह वक्त के मुख्तलिफ लेवल से गुजरते गुजरते इवेंचुअली डिवाइन टाइम तक पहुंचते हैं, जो ना गुजरता है और ना ठहरता है, जो गुजरने की क्वालिटी से ऊपर है। इसकी ना कोई इब्तिदा है और ना कोई इख्तिताम। It is above eternity. ये टाइम की ऐसी सूरत है जिसे Quran मजीद उम्मुल किताब कहता है। अब इस बात से साफ जाहिर है कि अगर हमने वक्त को इवैल्यूएट करना है तो हमें एक्सटर्नली नहीं बल्कि साइकोलॉजिकली करना पड़ेगा। इस हवाले से अपने पिछले लेक्चर में Iqbal साहब ने दो कॉन्सेप्ट्स बताए थे।
एक था अप्रिशिएटिव सेल्फ और दूसरा एफिशिएंट सेल्फ। जो अप्रिशिएटिव सेल्फ है वो रहता है प्योर ड्यूरेशन में। प्योर ड्यूरेशन का कॉन्सेप्ट दोस्तों मैं डिस्कस नहीं करूंगा because I explained it in detailed in the last video. और जो एफिशिएंट सेल्फ है वो सीरियल टाइम में रहती है। सो वक्त को समझने के लिए आपको प्योर ड्यूरेशन और सीरियल टाइम को साथ-साथ लेकर चलना पड़ेगा। इसके बाद Iqbal खुदा के बहुत ही इंपॉर्टेंट दो डिवाइन एट्रीब्यूट्स की जानिब बढ़ते हैं, यानी कि नॉलेज एंड Omnipotence, जिसका मतलब है इल्म और खुदा का कादिर मुतलक होना, यानी कि हैविंग अनलिमिटेड पावर। Iqbal फरमाते हैं कि ये जो लफ्ज इल्म है इसका अगर इंसान के लिए इस्तेमाल किया जाए तो इससे मुराद अकली या इस्तिदलाली इल्म होगा, यानी कि इसका ताल्लुक होगा सीरियल टाइम से, जिसके बारे में मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि ये कहलाता है ज़माने मुतसलसल। ये हमारा नॉर्मल टाइम है जिसमें एक घंटे के बाद दूसरा आता है, एक दिन के बाद दूसरा दिन आता है, जिसमें माजी, हाल और मुस्तकबिल होता है। लेकिन अगर खुदा के इल्म को भी इसी मानों में समझा जाए तो ये बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं होगा, क्योंकि खुदा हर शय पे हावी है और वो इस तरह से कायनात का मुशाहिदा नहीं करता जैसे इंसान करता है, क्योंकि खुदा कायनात की हर शय पर मुहीत है, इससे बाहर किसी का वजूद मुमकिन नहीं। इसकी फिक्र और अमल यानी कि थॉट एंड डीड एक ही है। इसीलिए हम खुदा के तसव्वुर को थोड़ा सा डिस्टॉर्ट कर देते हैं। यहाँ पर Iqbal खुदा के इल्म के बारे में बात करते हुए जलालुद्दीन दवानी को रेफर करते हैं। वो कहते हैं कि उन्होंने खुदा की नॉलेज के बारे में जो बात की वो दुरुस्त तो है, लेकिन उससे कायनात का एक ऐसा तसव्वुर पेश होता है जो स्टैटिक है, जो जामिद है, जो रुका हुआ है और मुकम्मल है, जिसमें वाकयात का नज्म व ज़ब्त, जो भी इंसिडेंट्स फ्यूचर में होने हैं वो पहले से ही तय हैं, जिसमें Taqdeer का मतलब है एक ऐसा रास्ता जो पहले से ही मुतय्यन है, which has been decided before, which has been determined before. Iqbal इस पॉइंट ऑफ व्यू से एग्री नहीं करते। वो कहते हैं कि अगर खुदा को इल्म है कि मुस्तकबिल में क्या होने वाला है तो ये उसकी आजादी के ऊपर कदगन है, दिस लिमिट्स हिज पावर, ये तो उसकी Omnipotence के ऊपर एक अटैक है। This is a very very pivotal and important point to understand. अगर आप लोगों ने इसको सही तरीके से समझ लिया तो आपकी जिंदगी की डायरेक्शन बेहतरीन हो जाएगी, सही हो जाएगी, आपकी जिंदगी में आसानियां पैदा हो जाएंगी। Iqbal साहब कहते हैं कि खुदा की जो क्रिएटिव लाइफ है उसमें मुस्तकबिल तो मौजूद है, लेकिन वो मुतय्यन नहीं है, उसके इम्कानात हैं। इनको इम्कानात इसीलिए कहा गया है कि ये पहले से डिसाइडेड नहीं है। The future is not predetermined. मुस्तकबिल का मतलब ये नहीं है कि पहले से वाकयात मुतय्यन है, उनको डिसाइड कर दिया गया है और वो अब ज़हूर पजीर हो रहे हैं, क्योंकि अगर ऐसा है तो ये खुदा की क्रिएटिविटी के खिलाफ है, जो उसका एक बहुत ही मेजर एट्रीब्यूट है। सो ये सारा आर्गुमेंट नल एंड वॉइड हो जाता है कि मुस्तकबिल पहले से ही तय है। यही है दोस्तों Taqdeer का कॉन्सेप्ट जो मैं अब आपको दो से तीन दफा समझा चुका हूं। इसको अपने जहन में बिठा लें। This will solve a lot of your life miseries.
अब यहाँ पर एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पिविटल और इंडिस्पेंसेबल सवाल आता है। वो ये कि अगर खुदा की मुस्तकबिल के बारे में नॉलेज लिमिटेड है तो वो ओमनीपोटेंट कैसे है? उसके पास अनलिमिटेड पावर कैसे है? यहाँ पर Iqbal साहब खुल के कहते हैं कि ये जो लिमिटेशन का वर्ड है ना, इससे आपने घबराना नहीं है, इससे खौफजदा नहीं होना। Quran मजीद के मुताबिक खुदा की कुदरत में इसकी हिकमत का दखल है। इसी बिना पर इसमें एक नज़म, एक डिसिप्लिन कायम है। लेकिन यहाँ पर एक और मसला आ जाता है, वो ये कि अगर हम खुदा की ज़ात से हिकमत और खैर की तवक्को रखें तो मसला पैदा होता है कि दुनिया में इतना दुख दर्द क्यों है, लोग क्यों इतने सताए हुए हैं, क्यों इतना जुल्म सितम है, क्यों गुर्बत है, मुफलिसी है। हम खुदा की कुदरत में इसके खैर का ताल्लुक इस शर से कैसे जोड़ सकते हैं जिससे कायनात भरी पड़ी है, यानी कि खैर और शर, गुड और ईवल को कैसे रिकंसाइल करें। Iqbal के नजदीक ये मसला हल करना मजहब के लिए बड़ी परेशानी का बायस है। वो कहते हैं कि हम ये नहीं कह सकते कि कायनात के अंदर जो नेगेटिव फोर्सेस हैं, जो मनफी कुव्वतें हैं, उनका क्या मतलब है, उनके हकीकी मानी क्या है। हम सिर्फ इतना कह सकते हैं कि इस्लामी नजरिए के मुताबिक कायनात इजाफा पजीर है, यानी कि ये एक्सपैंड हो रही है, बेहतर हो रही है, और उम्मीद रखनी चाहिए कि इंसान इवेंचुअली इवॉल्व होके एक इर्तिकाई अमल से गुजर के इस शर पे काबू पालेगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों इस चैप्टर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्से की तरफ, जिसमें आदम और हव्वा का वाकया बताया गया है और उसका असल एसेंस समझाया गया है। Iqbal एक बहुत ही अहम बात करते हैं, इसको आपने गौर से सुनना है और समझना है। वो कहते हैं कि Quran मजीद में जब भी कोई वाकया बताया जाता है, कोई किस्सा बताया जाता है, तो उसका मकसद कोई तारीखी वाकया बयान करना नहीं होता, बल्कि उसके जरिए कोई आलमगीरी अखलाकी सबक, कोई यूनिवर्सल मॉरल देना होता है। Quran में हव्वा का आदम की पसली से पैदा होने का कोई जिक्र नहीं, ना ही सांप का जिक्र है। Quran ने आदम और इसकी बीवी के वजूद में लाए जाने का जिक्र जिस बहिश्त में किया है, वो ये दुनिया भी हो सकती है। यहाँ पर एक और चीज आपने समझनी है कि इंसानी वजूद का Quran मजीद में जहां कहीं भी जिक्र है, इसके लिए लफ्ज बशर या इंसान इस्तेमाल किया गया है। आदम के लफ्ज का इशारा किसी मखसूस इंसान की तरफ नहीं, बल्कि इसकी हैसियत एक तसव्वुर की है। Quran के मुताबिक शैतान ने आदम और इसकी बीवी दोनों को वरगलाया और उन्होंने इकट्ठे उस शजर का फल चख लिया जिसके बारे में मना किया गया था। जबकि जो ओल्ड टेस्टामेंट है उसका कहना है कि जो ही आदम ने नाफरमानी की, उसे जन्नत से निकाल दिया गया। ओल्ड टेस्टामेंट के मुताबिक आदम ने इसका इल्जाम जमीन पर लगाया, लेकिन Quran के नजदीक जमीन इंसान के लिए आराम गाह है, रहने की जगह है, जिसके लिए उसे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, जैसे कि Quran की इस आयत से साफ जाहिर है। और हमने तुम्हें जमीन पर इख्तियार के साथ आबाद किया और तुम्हारे लिए यहाँ जिंदगी बसर करने का सामान रखा, मगर तुम कम ही शुक्रगुजारी करते हो। यहाँ पर Iqbal जन्नत के कॉन्सेप्ट को कॉन्सेप्ट ऑफ एवोल्यूशन से जोड़ते हैं। वो कहते हैं कि Quran मजीद के मुताबिक लफ्ज जन्नत से मुराद इंसानियत का वो दौर है जब इंसान को शऊर नहीं था, उसे अपनी कमजोरी और मोहताजी का एहसास नहीं था, जिसके सबब उसने अपनी हालत को बेहतर बनाने की खातिर जद्दोजहद शुरू की और इंसानी तहजीब की, सिविलाइजेशन की बुनियाद रखी।
दूसरे लफ्जों में Quran मजीद की निगाह में किस्सा आदम के जिक्र से मुराद इंसानी इर्तका है, यानी कि किस तरीके से इंसान का ज़हूर इस ज़मीन पर हुआ, किस तरीके से उसको अपनी एग्जिस्टेंस का एहसास हुआ, आज़ादी का एहसास हुआ। बॉटम लाइन यह है दोस्तों कि किस्सा आदम का इशारा किसी अखलाकी पस्ती की तरफ नहीं है, किसी जिल्लत की तरफ भी नहीं है। बकौल Iqbal इंसान की पहली नाफरमानी वो पहला इख्तियारी अमल था जो उसने अपने इरादे से किया, और इसी सबब इरशाद कुरानी के मुताबिक आदम का ये गुनाह माफ कर दिया गया। इस पूरे वाक़े का ताल्लुक खैर और जबर से नहीं है, बल्कि इंसान की आज़ादी से है। ये वो आज़ादी है जो खुदा ने इंसान को दी है। इस आज़ादी में इंसान ने डिसाइड करना होता है कि उसने खैर का रास्ता लेना है या जबर का। ये जो किस्सा आदम है, इसका Iqbal एक और इंटरप्रिटेशन देते हैं। वो कहते हैं कि ये जो शजर ममनुआ था जिसका फल खाने से खुदा ने मना किया था, उस शजर के फल को चखने से आदम एक दूसरी किस्म के इल्म या इल्म खफी हासिल कर लेता, जिसका मकसद है वो नॉलेज जो बगैर किसी मुशक्कत के हासिल कर ली जाए। इसे सही रास्ते पर डालने की यही सूरत थी कि इसकी नशोनुमा ऐसे माहौल में हो जहां मुख्तलिफ किस्म की तकलीफों और अजियतों को सहने के बावजूद उसे अपनी ज़हनी कुव्वतों के इजहार का मौका मिलता रहे और यूं वो खुद अपने तजुर्बात की रोशनी में अपने इल्म में इजाफा करता रहे। Quran मजीद की सूरह अहज़ाब की बहत्तरवीं आयत में जिस अमानत का जिक्र है वो दरअसल Iqbal के मुताबिक वही खुदी है जिसका बोझ इंसान ने उठा रखा है। Iqbal के मुताबिक ये जो खुदी की अमानत है ये इंसान ने बेतहाशा मुश्किलात के बावजूद उठाई हुई है। इंसान जब अपनी पर्सनालिटी को मैक्सिमाइज करता है, अपनी शख्सियत को ग्रो करता है, अपने ऊपर इन्वेस्ट करता है, अपने आप को सेल्फ एक्चुअलाइजेशन तक लेके जाता है, अपने पोटेंशियल को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करता है, तो उसकी राह में बहुत सी मुश्किलात आती हैं, उसको जद्दोजहद करनी पड़ती है, उसको स्ट्रगल करनी पड़ती है और इवेंचुअली वो अपनी खुदी को हासिल कर लेता है। यही दीन का फलसफा और इस दुनिया की रियलिटी है। एक बात याद रखें दोस्तों कि अगर आपने अपनी जिंदगी में कोई भी कारहाए नुमाया करना है, कोई भी कारहाए खास करना है, कोई भी सिग्निफिकेंट काम करना है, तो वो कभी भी स्ट्रगल के बगैर नहीं होगा। इसके बाद Iqbal मुख्तसरन लिखते हैं कि Prayer यानी दुआ एक जरिया है जिसके जरिए इंसान इंटीमेट नॉलेज हासिल करता है और अपने खुदा के करीब होता है। इसके बारे में विलियम जेम्स लिखता है कि साइंस ख्वाह कितनी ही तरक्की कर ले, जब तक इस दुनिया में इंसान बसते हैं दुआ या इबादत का सिलसिला जारी रहेगा, क्योंकि हर इंसान अपनी बुनियादी तन्हाई के आलम में किसी सच्चे हमदम या किसी अंदरूनी सहारे की तलाश में रहता है। बकौल Iqbal अगर खुदा है तो हमें इसकी मौजूदगी का हकीकी तजुर्बा होना चाहिए और ऐसा तजुर्बा दुआ या इबादत ही से मुमकिन हो सकता है। अब यहाँ पर Iqbal एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करते हैं जिसके ऊपर मेरा बिलीफ पिछले कई सालों से है। Iqbal कहते हैं कि खुदा की तलाश में सूफी की दुआ की तरह साइंसदान का मुशाहिदा फितरत भी इबादत है। यानी कि जब एक साइंसदान किसी चीज का मुशाहिदा करता है, कुदरत को ऑब्जर्व करता है, नई इन्वेंशंस और डिस्कवरीज करता है, ये दरअसल इबादत का हिस्सा है।
इसके बारे में मौलाना रूम कहते हैं कि आलम का सरमाया कलम है और सूफी का सरमाया कदम है। Iqbal एक और बहुत ही अहम बात करते हैं इबादत के हवाले से कि इबादत के तरीके के बारे में बहसबाजी करना या उसको मसला बनाना एक बहुत ही मीनिंगलेस बात है, एक गैर ज़रूरी अमल है। इबादत के लिए ये ज़रूरी नहीं कि हमारा चेहरा किस रुख है। Quran मजीद से वाज़ेह है कि मशरिक और मगरिब सब अल्लाह का है। जिस तरफ भी तुम रुख करोगे उसी तरफ अल्लाह का रुख होगा। इसी तरह Quran मजीद सूरह बकरा की 177वीं आयत में बहुत ही इंपॉर्टेंट पैगाम देता है। नेकी ये नहीं कि तुमने अपने चेहरे मशरिक की तरफ कर लिए या मगरिब की तरफ, बल्कि नेकी यह है कि आदमी अल्लाह को और यौम आखिर और मलाइका को और अल्लाह की नाजिल की हुई किताब और उसके पैगंबरों को दिल से माने और अल्लाह की मोहब्बत में अपना दिल पसंद माल रिश्तेदारों और यतीमों पर, मिस्कीनों और मुसाफिरों पर, मदद के लिए हाथ फैलाने वालों पर और गुलामों की रिहाई पर खर्च करे और ज़कात दे। और नेक लोग वो हैं कि जब अहद करें तो उसे वफा करें और तंगी और मुसीबत के वक्त और हक और बातिल की जंग में सब्र करें। ये हैं रास्तबाज लोग और यही लोग मुत्तकी हैं। सो दोस्तों, ये था रिकंस्ट्रक्शन सीरीज का थर्ड लेक्चर। इस वीडियो को आप बार बार देखिएगा, इसके मैसेज को समझने की कोशिश कीजिएगा। शायद कुछ ऐसी बातें हों जो आपके बिलीफ सिस्टम से, आपकी सोच से अलाइंड ना हो। इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। हमेशा डिस्कोर्स पर बिलीव करें, दूसरे लोगों की राय को समझें, उनके थॉट प्रोसेस को समझें और अपना सोचने का दायरा वसी करें। I hope आपको ये मेरी मेहनत पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली सर्कल में जरूर शेयर करें। Until next time, goodbye.